अपरादिक तत्वों के विरुद्धिल लगातार कारवाही की एक इसी तारत हमें बस्तर जुले में शिटी-कोत्वाली शेतr धरंपूरा काली रोड में हुए लूट पार्ट के अपरादिक वारदात को सुल्जाने में बस्तर पुलिस को सफलता मिली है बता दें कि किस नवंबर 2022 को फर्यादी शरत साहा अटल आवास की और से साइकल चलाते हुए कान में एरफोन लगा कर हाथ में ओपो का फोन से वीडियो देखते हुए अपने घर जा रहा था क्रीडा परिसर के पास बाइक सवार चार लड़कों ने उसे रोका दराया धमकाया और हाथ में रखे मोबाइल फोन को लूट कर भाग निकले इस गटना पर फर्यादी के रिपोर्ट पर थाना कोतवाली में मामला दर्ज कराया गया है धरमपूरा क्रीडा परिसर से प्रार्थी जब मोबाइल पर अपनी बात कर रहा था उस समय पर कुछ प्राधिक तत्वों के दारा उसका मोबाइल लूट लिया गया था इसमें धरा 392 के ताहर थाना कोतवाली में अपरात पंजीबत किया गया था इस पूरे प्रकरण में सोनो बगेल और भूशन कश्यव जोकी जगदलपूर के निवासी है उनको अरेस्ट किया गया है नयक रिमान पर भेजा जा रहा है इसी प्रकरण में दो अन्यारोपी अभे मसी और कुलदीप भी है जिनकी अभी पतातराश जारी है